कोई एक काम करने के लिए आपको एक मास्क पहनना पड़ता है अलग अलग तरह के कामों को करने के लिए हम खुद को खास सांचों में ढलते हैं पर समय बीतने के साथ साथ लोग 30-35 के होते होते एक ही मुखोटे में अटक जाते हैं वे इसे उतारी नहीं पाते हैं, हर जगा वे एक ही जैसे रहते हैं अब ये परेशानी बन जाएगा देखिए व्यक्तिकत परस्नालिटी इस शब्द को अगर देखें तो ये शब्द बना है मूल रूप से परसोना से परसोना यानि आपका मास्क कोई एक काम करने के लिए आपको एक मास्क पहनना पड़ता है अभी आप एक खिलाडी है जब आप खेल के मैदान में होती हैं तब आप एक तरह का मास्क पहनती हैं जो कि जरूरी है वो मास्क आक्रमक होना चाहिए अगर जरूरी हो तो विरोधी में डर जगाने वाला, जैसी जरूरत है, जो भी हो, आपको उस तरह का मास्क पहना चाहिए, आप ऐसा मास्क घर पर नहीं पहनते, आप ऐसा मास्क अपने दोस्तों के बीच में नहीं पहनते, क्योंकि मास्क वही होता है, जिसे अपनी मर्जी से पहना और उतारा जा सके, पर personality का यही मतलब है, अलग अलग तरह के कामों को करने के लिए हम खुद को खास सांचों में ढालते हैं, पर समय बीतने के साथ साथ लोग 30-35 के होते होते एक ही मुखोटे में अटक जाते हैं, वे इसे उतारी नहीं पाते हर जगा वे एक ही जैसे र उनके चेहरे कुछ ऐसे थे, एक बड़ी स्माइल, उनकी मुस्कान ही नहीं रुकती थी, पर धीरे धीरे उनका चेहरा गंभीर बन गया, क्योंकि वे अपने ही मास्क में अटक गये हैं, उन्होंने एक मास्क पहना और वे उसे उतारी नहीं पाते, वो हमेशे चिप कर रहता तो अपनी परसनालिटी को ठोस बनाना जरूरी नहीं है, ये बहुत जरूरी है कि अपनी परसनालिटी को लचीला बनाया जाए, अलग-अलग तरह के कामों को करने के लिए, अलग-अलग तरह के मास्क पहनने जरूरी है, बिना मास्क के, बिना परसनालिटी के, आप दुनि पर बात समझ जा सकती है, पर खुद को बंदी बनाने से बड़ी मुर्खता नहीं हो सकती है, पर अधिकतर समय 90 प्रतिशत लोगों के साथ यही हो रहा है, यह बात लोगों के सही या गलत होनी की नहीं है, बस इतना है कि हर इंसान अपनी समझ और बुद्धी की अनुसार रहा है, हर कोई जीवन को एक ही हद तक समझ कर जीवन का बोध नहीं पह सकता, अगर आप देख पाएं तो देखेंगे कि लोग अपनी सीमाओं के वज़े से वैसे हैं, जैसे वे हैं, तो आप उनके सही, गलत, अच्छे, बुरे वगरा के बारे में फैसला सुनाने के पसंदाना जरूरी भी नहीं है, किसी काम को करने के लिए मास्क पहन कर भी, मास्क पहन कर भी आप आप ही रहते हैं, पर अभी समस्या ये है कि मास्क आपके चहरे से ऐसे चिपक जाता है, कि आप अपने और मुखोटे के बीच में फर्क नहीं कर पाते हैं, तो मास्क या पर अगर हम इसके प्रती जागरूख हो जाएं, कि मैं क्या हूँ और मैं क्या नहीं हूँ, अगर ये एक चीज हर इंसान समझ ले, अगर वे इसके प्रती सजग हो जाएं, तो ये सारी चीजें कोई मुद्दा नहीं है, हमें शरीर और हमारे इस मन की बहतरीन ख्शमताओं का इस्